Hello everyone, welcome to Unacademy BPSC. मेरा नाम है MEDHA JHA और आप सबका स्वागत करती हूँ मैं unacademy bpsc पे। आज की क्लास में हम लोग MCQ करेंगे। आप लोग से रिक्वेस्ट है क्लास को लाइक और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में जरूर जाके शेयर करें। तो जिन्हीं को प्लस कोर्स लेना है वो ले सकते हैं। आपके कोड है मेरा एम जे बी पी एस सी। इस कोड का इस्तेमाल करके आपको अधिकतम डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सभी विषयों का आपके MCQ। तो आज के हमारे पहले क्वेश्चन से चलते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला question. Good evening Monika Kumari ji. तो इनमें से आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, 1592 में मुगल शासक के तहत पूरी ओडिशा, कूच बिहार और ढाका के आपके सहित पूर्वी बंगाल के कुछ हिस्सों को लाया गया था। अब किनके द्वारा लाया गया था ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो आपका इसका जो पहले का आंसर होगा आपके राजा मान सिंह। अब राजा मान सिंह आपके, उन्होंने ही आपके क्या किया था तो एक्सप्लेनेशन के थ्रू आप समझोगे। मुगल मनसबदार राजा मान सिंह ने 1592 ईस्वी में मुगल शासक के तहत पूरी उड़ीसा पर कूच किया था और बिहार और ढाका सहित पूर्वी बंगाल के कुछ हिस्सों को आपके लाया था। किन्होंने लाया था? तो आपके राजा मान सिंह ने लाया था। इसके अलावा अकबर के पालक भाई मिर्जा अजीज कोका ने पश्चिम में कठिवाड़ा विजय में आपके विजय प्राप्त किया था। Good evening Monika Kumari ji, good evening Vikas ji, बहुत ही बढ़िया। गुड इवनिंग कुमारी करुणा जी। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपका और भी क्वेश्चन। विधेय के राजा, किस विधेय के राजा ने इक्कीसवीं तीर्थंकर माना जाता है, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब।
Good evening Sona Lal ji, good evening Nazia Praveen ji. Notification नहीं आता। सोना लाल जी एक अनअकैडमी का चैनल है, आप उससे टेलीग्राम पे ऐड कर लीजिए ना, उस पर तो मैं हमेशा भेज देती हूँ आपके। unacademy bpsc करके टेलीग्राम पे सर्च कीजिए तो एक अनअकैडमी का आपका ऑफिशियल bpsc का चैनल है, तो उस पर तो मैं रेगुलर भेज देती हूँ आपके। गुड इवनिंग सूरज जी। जो तीर्थंकर होते हैं ये आपके धर्म और धार्मिक मार्गों के रक्षक होते हैं और आपके शिक्षक हुआ करते हैं। राजा नामी को इक्कीसवें तीर्थंकर माना जाता है। जो लोकल चीफ हुआ करते हैं आपके विलेज असेंबली में, आपके मगध एम्पायर में, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का। बहुत ही बच्चों का सही था सेकंड वाले क्वेश्चन का आप लोग का आंसर। थर्ड क्वेश्चन का बताएं कि क्या होगा आपके आंसर। गुड इवनिंग यूपीएससी जी। आपके इसका आंसर क्या होगा, तो ग्रामकास होगा। मगध जो था आपके सिक्सटीन महाजनपद में से एक था। मगध किंगडम आपके इंक्लूड होता है आपके रिपब्लिकन कम्युनिटी में, जैसे कि कम्युनिटी अगर कहा जाए तो राजकुमार का। इनकी एडमिनिस्ट्रेशन को डिवाइड किया गया था आपके तीन विभागों में, आपके एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, मिलिट्री फंक्शन में। बहुत ही बढ़िया यूपीएससी जी, सूरज जी, विकास जी। तो ये एडमिनिस्ट्रेशन आपकी विभाजित हुई थी आपके एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और मिलिट्री फंक्शन में। आपके विलेज को हैंड किया जाता था आपके खुद के असेंबलीज के द्वारा। लोकल चीफ जो आपके गांव के असेंबली के हुआ करते थे, इसे हम लोग ग्रामकास भी बोलते हैं। बहुत ही बढ़िया विकास जी, सूरज जी, नाजिया जी, यूपीएससी जी, कुमारी करुणा जी, मोनिका जी। पहले पर्सन आपके बिहार के जिन्होंने जीता था आपके रामोन मगस्य अवार्ड, ये चीज बताना है कि कौन थे वो। आंसर करें आप लोग सभी लोग कि क्या होगा आपके फोर्थ का आंसर। आपके इसका जो आंसर होगा जयप्रकाश नारायण होगा। जयप्रकाश नारायण वो पहले व्यक्ति थे बिहार के जिन्होंने जीता था आपके रामोन मागस्य अवार्ड। ये इन्होंने अवार्ड कब जीता था, तो 1965 में जीता था, पब्लिक सर्विस के लिए जीता था। बहुत ही बढ़िया विकास जी, सूरज जी, नाजिया प्रवीण जी, यूपीएससी जी, कुमारी करुणा जी, मोनिका जी, रंजू मिश्रा जी, विकास जी, सूरज जी, बहुत ही बढ़िया। कौन से आपके साल में मोनिका जी का भी सही था जवाब और यूपीएससी जी का भी। तो बिहार में भागीदारी सिंचाई प्रबंध कार्यक्रम किस वर्ष शुरुआत हुआ था, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब।
तो आंसर जाने से पहले मैं ये चीज़ बोलना चाहूँगी, जिनको जिनको प्लस कोर्स लेना है तो आपके फिलहाल तो यूट्यूब कार्निवल चल रहा है। यूट्यूब कार्निवल का अब ही जो है आपके 15 अगस्त को आपके सभी टीचर्स आपके लिए मोटिवेशनल आप लोग के एग्जाम से रिलेटेड, आपके इंडिपेंडेंस से रिलेटेड आपको कुछ ना कुछ बोलेंगे उस दिन। सूर्य विधानसभा सचिवालय बैच कोर्स है, आप कोई सा भी बैच कोर्स लोगे तो आपको अधिकतम डिस्काउंट मिलेगा, जिनको भी लेना है वो ले सकते हैं। तो आपके इसका आंसर नाइनटी नाइन्टी सेवन होगा। पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट प्रोग्राम आपके इनिशिएट हुई थी आपके विकास जी का सही है जवाब, रंजू मिश्रा जी, नाजिया प्रवीण जी, सोना लाल जी, इतने बच्चों का सही है जवाब। तो पार्टिसिपेटरी इरिगेशन मैनेजमेंट प्रोग्राम आपके इनिशिएट हुआ था बिहार में 1997 में। तो ये इनिशिएटिव जो था गाइडलाइन के ऊपर था आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ताकि आपके बेटर तरीके से आपके वेस्ट मैनेजमेंट हो पाए। तो इनका ऑब्जेक्टिव था प्रोग्राम का ताकि क्रिएट कर पाए आपके वाटर रिसोर्स और इरिगेशन सिस्टम को लिए प्रमोशन किया जाए। ठीक है, आगे की तरफ चलते हैं, देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। निम्नलिखित में से किस शहर कस्बे में भारत में दाल का दूसरा सबसे अधिक उत्पादन होता है? अब दाल में तो बहुत सारा दाल आपने खाया होगा, बट आपका दूसरा हाईएस्ट जहाँ पे आपका दाल सबसे ज्यादा आपकी उगाई जाती है इंडिया में कौन सा है, ये चीज आपको बताना है। आप लोग से सभी से रिक्वेस्ट है क्लास को लाइक और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में जरूर जाके शेयर करें। तो इसका आंसर आपके मोकामा होगा। जो लोग भी मोकामा की तरफ गए थे उनका आपके सही है जवाब। मोकामा आपका दूसरा हाईएस्ट अमाउंट में आपका जो है दाल यहाँ पे की जाती है। मोकामा आपका टाउन है, म्युनिसिपल काउंसिल है आपके, जो कि पटना डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार में पड़ता है। मोकामा आपके कनेक्ट करता है नॉर्थ से लेके साउथ तक। बहुत ही बढ़िया सोना लाल जी, विकास जी, यूपीएससी जी, कुमारी करुणा जी, बहुत ही बढ़िया मोनिका जी, नाजिया प्रवीण जी, सूरज जी। अब सबसे पुरानी मंदिर जो है आपके पटना में कौन सी है, ये चीज बताना। पटना में तो आपके काफी ज्यादा मंदिर है, ऐसा नहीं कह सकते मंदिर नहीं है, बट सबसे पुरानी मंदिर कौन सी है ये चीज आपको बताना है। तो इसका जो आंसर होगा आपके पटन देवी आपके मंदिर होगा। पटन देवी आपकी सबसे ज्यादा पुरानी है। गुड इवनिंग छाशी जी। तो पटन देवी आपकी काफी ज्यादा पुरानी मंदिर है, साथ ही साथ ये जो पवित्र मंदिर में से एक आता है। ये आपको ने सुना होगा हिंदू धर्म में आपके सिद्धि शक्ति पीठ काफी ज्यादा प्रमुख होते हैं, तो 51 सिद्धि शक्ति पीठ में ये आते हैं। तो ये जो है आपके माँ पटेश्वर, पटनेश्वरी जो आपके मंदिर के भी नाम से जाने जाते हैं। बहुत ही बढ़िया आपके आ, कुमारी करुणा जी, सोनालाल जी, कुमारी करुणा जी, विकास जी बहुत ही बढ़िया, सूरज जी, रंजू मिश्रा जी, नाजिया जी, छाशी जी बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। चलिए अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। कौन से डिस्ट्रिक्ट आपकी जहाँ पे केसरिया स्तूपा जो है स्थित है, ये चीज आपसे पूछा जा रहा है। कोशिश करें जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपके केसरिया स्तूपा जो है आपके स्थित है। सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग सभी को लाइक और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में जरूर जाके शेयर करें कि आखिर ये केसरिया स्तूपा जो है आपके स्थित कहाँ पे है, ये चीज आपको बताना है। आपके इसका जो आंसर होगा ईस्ट चंपारण होगा। केसरिया स्तूपा आपके स्थित है ईस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में और साथ ही साथ ये बहुत ही बड़ा बुद्धा स्तूपा है आपके केसरिया में, जो कि आप देखिए कोई स्तूपा अगर रहता है तो आपके कोई जगह से ही तो संबंधित करता है, तो ये आपके लॉर्ड बुद्धा से संबंधित करता है। लॉर्ड बुद्धा आपके एक बार यहाँ पे रहे थे और उन्होंने अपना प्रचार किया था आपके सुता का आपके, ठीक है, इसका आंसर आपके ईस्ट चंपारण होगा। ठीक है, विकास जी, कुमारी करुणा जी, यूपीएससी जी, नाजिया प्रवीण जी, छाशी जी, सोनालाल जी, सूरज जी, रश्मि जी, मोनिका जी। सॉरी मैम आजकल थोड़ी डिस्टर्ब हूँ किसी, चलिए कोई बात नहीं रंजू मिश्रा जी, होपफुली आपके लाइफ में जो भी चल रहा हो सही हो जाए और जल्द से जल्द आप जो आपकी जो भी दिक्कतें हैं वो समाप्त हो जाए। चलिए थैंक यू नाजिया जी। तो कौन से सब्जेक्ट जो है आपका जनरली डिपिक्ट करता है आपके आर्ट वर्क पे, आपके पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग पे, आपके पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग की कलाकृति में आमतौर से किन विषयों का चित्रित किया गया है, ये चीज बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। आपके डेली लाइफ ऑफ इंडियंस होगा आपके इसका आंसर, जो भारतीय के दैनिक जीवन, जो आपका काम था आपके पटना स्कूल ऑफ पेंटिंग में, ये भारतीय के दैनिक जीवन को दर्शाता है। इसमें त्योहार, समारोह, बाजार के दृश्यों में आपके चित्रित किया गया है। चित्रकला का मुख्य रूप से कागजों पे आपके जल रंगने तथा अभ्रक का प्रयोग किया जाता है आपके। तो आपके जो है, जो लोग भी आपके एक ही तरफ जा रहे हैं, आपके कुमारी करुणा जी, इनका आपके सही है जवाब। चलिए कोई बात नहीं, जिनका एक की तरफ जो लोग नहीं गए होंगे। आप लोग से रिक्वेस्ट है सभी लोग लाइक और शेयर और सभी लोग आंसर दे कमेंट में। कौन सी जो मछली होती है जिसे हम लोग स्टेट फिश बोले हैं आपके बिहार का, किस मछली को बिहार की राजकीय मछली के रूप से आपकी नामित किया गया है, ये चीज बताना है।
अब इसमें तो मुझे नहीं लगता है कि किसी का गलत होगा, क्योंकि सभी बच्चे यहाँ पे आमतौर पे मछली खाते होंगे। वो अलग बात है सावन चल रहा है तो उसमें नहीं खाते होंगे। आपके इसका जो होगा देसु मांगूर होगा, इसमें आपका इसका जवाब जो होगा आपके ई होगा। देसी मांगूर जो है आपके नेम किया गया था आपके स्टेट फिश ऑफ बिहार। ये डिसीजन आपके कब लिया गया था? तो दे 2008 में। बहुत ही बढ़िया, विकास जी का सही है जवाब, विकास जी का सही है जवाब, मोनिका जी का सही है जवाब, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया मोनिका कुमारी जी। अब कौन से साल में आपकी थारू ट्राइब, थारू आपकी जनजाति है, ये आपके इंक्लूड होते हैं आपके लिस्ट में आपके शेड्यूल ट्राइब के, ये चीज आपको बताना है। देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब। उस क्वेश्चन का आपकी कुमारी करुणा जी का भी सही है जवाब, वेरी गुड विकास जी। आपकी इसका जो आंसर होगा 2003 होगा। जो थारू जनजाति है ये आपकी इंक्लूड होती है लिस्ट में शेड्यूल ट्राइब में आपके बिहार में 2003 में। थारू कम्युनिटी आपके बिलोंग करते हैं तराई लो लैंड से आपके और शिवालिक लोअर हिमालय से। ये आपके उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार और नेपाल में आपके रहते हैं। और थारू आपके डिराइव हुआ आपके वर्ड सतवीर से, जिसका मतलब क्या होता है तो थेरावादा बुद्धिज्म, बुद्धिज्म से रिलेटेड आपके। तो आपके इसका जो आंसर होता है ई होता है, क्योंकि इसमें तो 2003 आपके दिया ही नहीं था। ठीक है, कुमारी करुणा जी का सही है जवाब एक, और आपके किसी का सही नहीं है। नाजिया प्रवीण जी का भी सही है जवाब, बहुत ही बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं, देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। कौन से डिस्ट्रिक्ट है आपके जहाँ पे आपके हरिवाड़ा डियर पार्क जो है आपके स्थित है, ये चीज बताना है। कोशिश करें सभी कोई बच्चे जवाब देने का, देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब, क्योंकि आप लोग की एक छोटी सी कोशिश आप लोग को एग्जाम क्लियर करने में हेल्प कर सकती है। तो सभी बच्चे जवाब दें। आपके इसका आंसर अररिया होगा आपके इसका आंसर। तो हरियावाड़ा डियर पार्क आपके स्थित है कहाँ पे? तो अररिया डिस्ट्रिक्ट में। अभिनव कुमार जी का एक सही है जवाब, कुमारी करुणा जी, विकास जी, सूरज जी, नाजिया प्रवीण जी, इन बच्चों का सही है जवाब। और जिनका जिनका नहीं हो रहा है या फिर सोच रहे हैं डीमोटिवेटेड फील करें, वो बिल्कुल ना हो। वेरी गुड आपकी गौशिया प्रवीण जी, रंजू मिश्रा जी, यूपीएससी जी, बहुत ही बढ़िया।
ज्योति दुबे जी का भी सही है जवाब। अब क्विट इंडियन मूवमेंट जो सभी ने आपके जो है भारत छोड़ो आंदोलन जिसे बोला जाता है, 12 अगस्त 1942 को भागलपुर के जेल ले जाते समय छात्रों ने एक स्वतंत्रता सेनानी को पुलिस से मुक्त कराया था। वो स्वतंत्रता सेनानी कौन थे, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का। तो साथ ही साथ मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगी सभी को लाइक और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में जरूर जाके शेयर करें कि क्या होगा आपके आंसर इसका। अच्छा, एक और प्रवीण जी हैं, इसका बताएं कि क्या होगा। तो बहुत ही बढ़िया, इसका आंसर आपके क्या होगा, तो सरस्वती देवी होगा। सरस्वती देवी जो थी आपकी 12 अगस्त 1942 को भागलपुर के जेल ले जाते समय पुलिस से आपके मुक्त करा दिया गया था। तो विकास जी, सूरज जी, सोनालाल जी, साइन साइन जी, रंजू मिश्रा जी, नाजिया प्रवीण जी, मोनिका जी, बिंदेश्वर राय जी, गौशिया प्रवीण जी, सोनालाल जी, साइन साइन जी, राजीव जी, हेलो, जय श्री राम, विवेक ji good evening, welcome to the class, Mushtaq ji, Nikki Nikki Singh ji, इन सभी का सही है जवाब। अब धमा, धमा संस्कृत शब्द धर्म का आपके प्राकृतिक रूप है। निम्नलिखित में से कौन सा अशोका का धमा था, ये चीज आपको बताना है। सभी बच्चे कोशिश करें जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता जवाब। तो इसका आंसर आपके क्या होगा, तो नैतिकता साहित्य होगा, कोड ऑफ एथिक्स। धमा आपका सेट है किस चीज का, आपकी जो पॉलिसी आपके अशोका का, उसका ये आपका सेट है मौर्य एम्पायर में। जो कोड ऑफ एथिक्स है आपके अशोका का, वो बताता है आपके डेवलपमेंट के बारे में, आपके साम्राज्य के बारे में, जिसे हम लोग देख सकते हैं आपके धमा के इंस्क्रिप्शन में, धमा के अभिलेख में हम लोग धमा में देख सकते हैं आपके। अशोका का दूसरा और सेवेंथ पिलर इंस्क्रिप्शन जो है वो आपका बताता है क्वालिटीज के बारे में जो फॉर्म करता है आपके धमा को। साथ ही साथ अशोका धमा के अनुसार रिलीजियस टॉलरेंस हुआ करते थे। It means अगर कहा जाए आपके तो धार्मिक जो था आपके धार्मिक सही आपके टॉलरेंस होती थी, रिस्पेक्ट होता था आपके एल्डर्स का, बड़ों का सम्मान होता था, केयर करने किया जाता बड़ों का देखभाल, साथ ही साथ काइंडनेस जो आपके दयालुपन आपके ये चीज था आपके। इसके अलावा अगर कहा जाए तो पशुओं को ना मारने भी था आपका कोड ऑफ एथिक्स। बहुत ही बढ़िया निक्की निक्की जी, ज्योति जी, रंजू मिश्रा जी, नाजिया प्रवीण जी, गौशिया जी, सोनालाल जी, सूरज जी, जयश्री विवेक जी, विकास जी, नाजिया प्रवीण जी।
Welcome to the class Nikki Sant Singh ji, आप नए हो क्लास में तो बहुत ही बढ़िया क्लास में आया कीजिए, आपको जरूर अच्छा लगेगा। वेलकम। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चंस को। आपके निम्नलिखित में से कौन सी बिहार की संस्कृत राजधानी है? अब बहुत सारी चीजें बिहार में हम रहे तो बहुत सारी चीजों के बारे में हमें पता चलता है, बट हमें ये आपको लोगों को बताना आपके कि कौन सी आपकी बिहार की सांस्कृतिक जो है आपकी संस्कृत राजधानी है, ये चीज बताना है। तो इसका आंसर आपके दरभंगा होगा। बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा मैम दरभंगा, हाँ बिल्कुल दरभंगा। दरभंगा आपकी कल्चरल कैपिटल है आपकी बिहार की, साथ ही साथ ये कल्चरल कैपिटल है बिहार की क्योंकि यहाँ पे काफी ज्यादा जो है आपके समृद्ध संगीत, लोक कला, साहित्यिक परंपरा का कारण है आपके, और इसे आपके राजधानी संस्कृत राजधानी मानी जाती थी। खुश रहिए अजय जी, विकास जी, मैं लेट ज्वाइन किया हूँ की, आ, की हूँ, कोई बात नहीं। निकी संत सिंह जी, बिंदेश्वर राय जी, कुमारी करुणा जी, रंजू मिश्रा जी, बहुत ही बढ़िया। तो दरभंगा होगा आपके। गंधवाल डायनेस्टी जिन्होंने रूल किया था आपके तुर्काबाद आपके बिहार में, ये आपका देखा जा सकता है आपके इंस्क्रिप्शन में। ये कहाँ से है ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब कि आखिर ये गंधवाल डायनेस्टी जिन्होंने रूल किया था आपके रिकवर करने के लिए आपके बिहार के में जो आपके तुर्काबाद जो था बिहार में, उसको रिकवर करने के लिए ये फाउंड होता आपके इंस्क्रिप्शन में, शिलालेख में आपके पाए गए हैं, बट ये कहाँ पे है ये चीज आपको बताना है। तो आपके इसका जो आंसर होगा मुंगेर होगा, यानी कि आपका ई। हाँ एम्स भी बनने वाला है, मतलब अभी तक तो नहीं बना है क्योंकि अब आप लोग बोलोगे ऐसा नहीं है, क्योंकि मैं दरभंगा में रहती हूँ तो मुझे तो अभी तक नहीं कुछ दिख रहा है, लेकिन हाँ बनने का प्लान तो है आपका रिकॉर्ड्स के अनुसार। तो जो डिस्कशन हुआ था का रिकवर करने के लिए आपके तुर्काबाद आपके बिहार में गंधवाल डायनेस्टी का, उन्होंने रूल किया था आपके इंस्क्रिप्शंस पे आपके मुंगेर पे। गंधवाल वंश के शासक द्वारा बिहार में आपके तुलकवा जो आपका तुर्का कांड जो था आपके बिहार में गंधवाल डायनेस्टी का, उन्होंने रूल किया था आपके इंस्क्रिप्शंस पे आपके मुंगेर में। आपके इसका आंसर मुंगेर होगा। बहुत ही बढ़िया, जो लोग ई के तरफ गए हैं मुंगेर होगा। देखिए बच्चा लोग, किसी के तरफ ना मत जाइएगा, मैम वो सही कर रहा है तो मैम क्या सोचेगी हम लोग को नहीं आता, बिल्कुल नहीं सोचेंगे। क्यों सोचा जाएगा, क्योंकि आप लोग जो है आप लोग कोशिश कर रहे हो, बहुत ही बड़ी चीज है। बहुत बच्चे तो डर से आंसर भी यहाँ पे नहीं देते होंगे।
कितने डिवीजन्स हैं आपके बिहार में, ये चीज बताना है। गुड इवनिंग रामशंकर जी। कितने डिवीजन्स हैं आपके बिहार में, ये चीज आपको बताना है। तो आपके जो है नौ डिवीजन है, जिनमें नौ डिवीजन में कहा जाए आपके बहुत ही बढ़िया विकास जी, सूरज जी। तो आपके नौ डिवीजन में पटना, मगध, कोशी, पूर्णिया, मुंगेर, दरभंगा, भागलपुर, तिरहुत का पार्टीशन आपके शुरुआती दौर में आपका जो है विभाजित नहीं हुआ था आपके बिहार और झारखंड। तो टोटल नंबर ऑफ डिवीजन तब क्या थे, तो तेरह थे। बहुत ही बढ़िया, सभी बच्चों का आई थिंक इसमें सही होगा। रिंकी जी, मोनिका जी, सूरज जी, सोनालाल जी, विकास जी, ज्योति दुबे जी, और जितने भी आपके गौशिया जी, रिंकी जी, यूपीएससी जी, रामशंकर जी, विकास जी, रंजू मिश्रा जी, रिंकी जी, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। तो लेंथ ऑफ बिहार आपके ईस्ट से लेके वेस्ट तक क्या होगा, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें जवाब देने का। कुमारी करुणा जी, आपका साइड नेट जो है स्लो है, आप एक बार लाइव पे बटन दबा लीजिए, शायद आप लाइव नहीं चल रहे हो, इट मीन्स लाइव चैट आप दे रहे हो पिछले क्वेश्चन का answer. Length of Bihar from east to west क्या होगा, ये चीज आपको बताना है। साथ ही साथ मैं रिक्वेस्ट करूंगी सभी बच्चे लाइक और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में जाके जरूर शेयर कर दे। आपके इसका आंसर जो होगा 483 किलोमीटर होगा। लेंथ ऑफ बिहार जो होता है आपके ईस्ट से लेके वेस्ट तक आपकी कितनी होती है, तो 483 किलोमीटर होती है। आपका इसका जो आंसर होगा सी होगा। हाँ, बहुत ही अच्छी बात है। क्या कीजिए आप लोग, संजय गांधी बायोलॉजिकल गार्डन ये स्थित आप कहाँ पे, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। आपकी इसका जो आंसर होगा पटना होगा। संजय गांधी बायोलॉजिकल गार्डन जो है ये आपके स्थित है पटना में, और ये आपका पहला गार्डन है जहाँ पे आपकी राइनासोरस काफी ज्यादा था। यहाँ पे आपके आप लोगों में से अमूमन सभी बच्चे यहाँ पे गए होंगे। यहाँ पे आपका एक सांप घर भी है जिसमें आपके ग्यारह रूम हैं और ये आपका काफी ज्यादा सुंदर लगता है। उनमें से बहुत सारे में आपका खाली डब्बा है और जिस पे लिखा हुआ है ये सांप अब विलुप्त हो चुके हैं। अमूमन कोई गए होंगे तो देखे होंगे आप लोग, ये आपके खाली डब्बा भी आपके वहां पे प्रेजेंट है जिसपे लिखा हुआ है यहाँ पे जो है आपके ये सांप आपके विलुप्त हैं। आपके इसका आंसर पटना होगा। कुमारी करुणा जी, रंजू मिश्रा जी, सूरज जी, बिंदेश्वर राय जी, निक्की निक्की जी, रामशंकर जी, नाजिया जी, सोनालाल जी, गौशिया जी।
विकास जी बहुत ही बढ़िया आपके, नाजिया प्रवीण जी बहुत बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। कौन से डिस्ट्रिक्ट है आपके बिहार में जहां बूढ़ी गंडक आपका जो है रिवर ओरिजिनेट करता है, ये चीज बताना है। बूढ़ी गंगा गंडक नदी बिहार के किस जिले से निकलती है, ये चीज बताना है। चलिए बहुत ही अच्छी बात है रंजू मिश्रा जी, आप दस बार गई हैं तो जाना भी चाहिए भाई, चिड़ियाघर जा जाके अपने बचपनों के दिन को याद करना चाहिए। तो आपके ये ये बताना है इसका क्या होगा, तो इसका आपके वेस्ट चंपारण होगा। बूढ़ी गंडक जो आपकी नदी है ये आपका जो है इसकी शुरुआत होती है आपके चौतवाड़ा चौर से, आपके जो आपके वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट से आपके होती है। लेंथ की बात करें तो इसकी लंबाई आपकी कितनी है, तो 320 किलोमीटर है और मुजफ्फरपुर के डिस्ट्रिक्ट में स्थित है आपके बूढ़ी गंडक रिवर। बहुत ही बढ़िया, जो लोग एक आपके जा रहे हैं वेस्ट चंपारण की तरफ, वेस्ट चंपारण की जी, सोनालाल जी, ज्योति दुबे जी, रंजू मिश्रा जी, निक्की जी, रामशंकर जी, गौशिया जी, विकास जी, सोनालाल जी, इन सभी का सही जवाब। मैम मोबाइल नेटवर्क इशू, देखिए मोबाइल नेटवर्क इशू हो रहा है तो एक बार नेट को रिफ्रेश कर लीजिए। आपके जो करकट वाटरफॉल स्थित है आपके कौन से डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार में, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब। आपके इसका आंसर जो होगा कैमूर होगा। ये जो आपका वाटरफॉल है ये स्थित है आपके कैमूर हिल के पास, कैमूर डिस्ट्रिक्ट में आपके जिले में। कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी स्थित है इसी के वाटरफॉल के पास आपके, कैमूर होगा आपके इसका आंसर। बहुत ही बढ़िया विकास जी, गौशिया जी, मोनिका जी, बहुत ही बढ़िया। तो जो बच्चे भी एक ही तरफ जा रहे थे उनका आपके सही है जवाब। रिंकी जी, यूपीएससी जी, रंजू मिश्रा जी, बहुत ही बढ़िया आपके। अजय जी, यूपीएससी जी, बहुत बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन। जो डिप्टी नवाब थे, निम्नलिखित में से किस उप नवाब की अफगानों द्वारा हत्या कर दी गई थी, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब। और आप लोग से रिक्वेस्ट है सभी को लाइक और अपने स्टडी रिलेटेड उसमें जाके जरूर शेयर करें ताकि और भी बच्चे आ सकें।
तो जयाउद्दीन हैबत जंग होगा आपके इसका आंसर। 1740 में आपकी अलवर्दी खान ने क्या किया था? तो जैनुद्दीन को बिहार का राज्यपाल बनाया था और हैबत जंग को उपाधि दी थी। जैनुद्दीन ने आपके 1748 में हत्या कर दी गई थी और उनके बेटे जो थे आपके सिराज उद्दौला, उन्होंने बिहार के नायाब नाजिम के रूप में आपके उत्तराधिकारी बना दिया गया था। बहुत ही बढ़िया आपके विकास जी का सही है जवाब, कुमारी करुणा जी, ज्योति जी, यूपीएससी जी, गुड इवनिंग एमडी अनवर जी, कोई बात नहीं, नाजिया प्रवीण जी, रामशंकर जी, बहुत ही बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। रैंक क्या था आपके बिहार का, जो बड़ा स्टेट के लिए आपके बड़े राज्यों की दृष्टि से बिहार का रैंक क्या था आपके, जो आपका स्वच्छ सर्वेक्षण था 2020 का, इसका बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब। आप लोग की एक छोटी सी कोशिश, सभी को आंसर दी, मुझे पता है ये थोड़ा सा ओल्ड करंट है बट कोशिश करें आप लोग। तो ये होगा आपके बारह, ठीक है, सबसे ज्यादा था आपका। आपका जो आपका बिहार में रैंक था आपका ट्वेल्थ, आपके स्वच्छ, आपका स्वच्छ सर्वेक्षण में आपके बारह था आपके। कौन सा जो आपका वेद में आपके मेंशन किया गया आपके अंग किंगडम के बारे में पहली बार, ये चीज आपको बताना है। बहुत ही बढ़िया गौशिया जी, सूरज जी, ज्योति दुबे जी, निक्की जी, विकास जी। अब 24 का बताएं कि कौन से आपके वेद में मेंशन किया गया आपके अंग किंगडम के बारे में पहली बार। आपके इसका में होगा अथर्ववेद। अथर्ववेद जो है, वेदों के बारे में तो बहुत बच्चे सभी को जानते होंगे भाई, ऋग्वेद है, सामवेद है, आपके यजुर्वेद है। अथर्ववेद में लेकिन मेंशन किया गया आपके अंग किंगडम को पहली बार। अब आगे की तरफ चलते, कौन से इंस्टीट्यूशन है जो कि सेटअप करती है आपके कॉर्पोरेट डेब्ट मार्केट डेवलपमेंट फंड, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते हैं कितने बच्चों का सही होता है जवाब। बहुत ही बढ़िया, जिनका जिनका सी था जवाब उसमें कुमारी करुणा जी, अजय जी, ज्योति दुबे जी, रंजू मिश्रा जी, बिंदेश्वर राय जी, यूपीएससी जी, नाजिया प्रवीण जी। तो आपकी इसका आंसर सेबी होगा। अब सेबी की बात की जाए आपकी, तो इन्होंने डिसाइड किया था आपका सेटअप करने के लिए। क्या चीज सेटअप करने के लिए, तो आपका कॉर्पोरेट डेब्ट मार्केट डेवलपमेंट फंड जो था उसको आपके सेटअप करने के लिए आपका अल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड पे आपके कॉर्पोरेट डेब्ट मार्केट डेवलपमेंट फंड जो था ये सेटअप हुआ था आपके इनिशियल कॉर्पस के द्वारा। आपके कितने करोड़ थे आपके, तो थ्री थाउजेंड जो था आपके करोड़ थे आपके।
और ये जो था आपके कहा जाए तो आपके इसका आंसर जो होगा आपके सेबी होगा। बहुत ही बढ़िया रिंकी जी, सोनालाल जी, नाजिया जी, कुमारी करुणा जी, सूरज जी, बिंदेश्वर राय जी, अजय कुमार सिंह जी, सोनाली पांडे जी, नाजिया प्रवीण जी, बहुत ही बढ़िया। रामशंकर जी, यूपीएससी जी, विकास जी, बहुत बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं, नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी, ये आपका काफी ज्यादा फेमस पॉलिटिकल पार्टी था, लेकिन कौन से कंट्री का ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो म्यांमार होगा आपके। नेशनल लीग फॉर डेमोक्रेसी जो है आपका लेड हो रही थी आपके अनुसूची के द्वारा, ये आपका डिसॉल्व हुआ था रिफ्यूज करने के लिए आपका tough new party registration law का, जो कि इम्पोज हुआ था आपके म्यांमार मिलिट्री में। यूपीएससी जी, रामशंकर जी, सोनाली पांडे जी, विकास जी, रंजू मिश्रा जी, विकास जी, एमडी अनवर जी, सोनाली पांडे जी, गौशिया जी। हाँ वही चीज, बट वही चीज गौशिया जी, बट बच्चों को बुरा लग जाता है कि मैम हमारा नाम नहीं लेती हैं, इसलिए मैं सोचती हूँ भाई किसी को बुरा ना लगे, नहीं तो फिर बाद में बोलेंगे कि मैम को पता नहीं क्या है, घमंड है। इससे बाकी अगर आप लोग कोऑपरेट करो तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ऑब्वियस सा चीज़ है, ज़्यादा क्वेश्चन होगा आपके। कौन से सिटी ने होस्ट किया आपके कॉम्बाइंड कमांडर कॉन्फ्रेंस को, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। आपके इसका आंसर आपकी भोपाल होगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने आपके पार्ट लिया आपके कमांड कमांडर कॉन्फ्रेंस पे आपके भोपाल मध्य प्रदेश में आपके। इन्होंने आपके दिल्ली के लिए आपके वंदे भारत एक्सप्रेस की सेवा में हरी झंडी इन्होंने दिखाया था। संयुक्त कमांडर सम्मेलन के एक आपके कार्यक्रम में सैन्य और राष्ट्रीय सुरक्षा से संबंधित मुद्दों पर आपकी चर्चा की है। तो आपके इसका आंसर जो होगा भोपाल होगा। चलिए फिर तो ठीक है, अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। उच्च शिक्षा वित्त पोषण एजेंसी, शिक्षा मंत्रालय और किस बैंक का संयुक्त उद्यम है, ये चीज बताना है। चलिए ठीक है, और जिनको जिनको जो क्वेश्चन रहेगा आखिरी में मैं दस मिनट में सॉल्व कर दूंगी। आखिरी के पांच मिनट आपके आप लोग के नाम होंगे, जिनका जो क्वेश्चन होगा मैं सॉल्व कर दूंगी, ठीक है।
28 का बताएं कि क्या होगा, तो आपके इसका आंसर आपके केनरा बैंक होगा। हायर एजुकेशन फाइनेंस एजेंसी जो है ये आपका ज्वाइंट वेंचर था आपके एजुकेशन मिनिस्ट्री पे आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और केनरा बैंक जो है आपके क्रिएट कर रही थी आपके कैपिटल एसेट आपकी प्रीमियम इंस्टीट्यूशन के द्वारा। आपके इसका आंसर केनरा बैंक होगा। जो लोग भी केनरा बैंक की तरफ गए थे उनका आंसर सही है जवाब। अब आगे की तरफ चलती है, हाल ही में खोजी गई है आपके क्या चीज खोजी गई है, तो आपकी चेंगुमलोसिस है आपका, ये किस प्रजाति से संबंधित है ये चीज आपको बताना है। कोशिश कीजिए सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। आपके इसका आंसर जीको होगा। कोस्टल एरिया में जीको आपका नया डिस्कवर किया हुआ स्पेसीज है आपका, जो कि आपके लो हिल्स के पास है, आपके कोस्टल फॉरेस्ट में आपके कहाँ पे, तो आपके केरला में। अगर ये स्पेसीज की बात की जाए प्रजाति की, तो आपकी ये रहती कहाँ पे है, तो पत्तों पे रहती है आपके, साथ ही साथ आपके पत्थरों पे भी रहती है आपके और, और फॉरेस्ट में। और साइंटिस्ट ने ये नया डिस्कवरी नया स्पेसीज का आपके ग्राउंड पे किया आपके। कौन से कंट्री ने पास किया आपके सेफ गार्ड मैकेनिज्म ताकि फोर्स कर पाए आपके कोल माइंस को और ऑयल रिफाइनरी को आपके, ताकि मिनिमाइज कर पाए आपके इमिशन, ये चीज आपको बताना है। सभी बच्चे कोशिश करें और अपना अपना कमेंट दें आंसर में, ताकि आप लोग को भी पता चले कि कितना ज्यादा आपको आता है। तो आपके इसका आंसर ऑस्ट्रेलिया होगा। ऑस्ट्रेलिया का सेफ गार्ड मैकेनिज्म जो है ये पास हुआ है रिसेंटली आपके कंट्री पार्लियामेंट के द्वारा, जो कि फोर्स करता है आपके कोल माइंस को, ऑयल रिफाइनरी को, ताकि मिनिमाइज कर पाए आपके इमिशन आपकी चार परसेंट हर साल तक। ये पार्ट है आपकी किसका, तो आपका एफर्ट का, जो कि आपकी गवर्नमेंट के द्वारा लिया जा रहा है। खुश रहिए सनी प्रजापति जी। अब कौन से कंट्री ने साइन किया आपके डिक्री ऑन स्प्रिंग कॉन्स्पिरेशन? अब किस देश ने वसंत भारत पे डिक्री पर आपके हस्ताक्षर किया है, ये चीज बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो आपके इसका जो आंसर होगा रशिया होगा। रशिया डिक्री ने आपके स्प्रिंग कॉन्स्पिरेशन किया है आपके, जो कि साइन हुआ है। चलिए चलिए ठीक है, सॉरी सॉरी, ठीक है रंजू मिश्रा जी, मैं आपको स्लो चलूंगी अब। आपके इसका जो आंसर होगा रशिया डिक्री ने आपके स्प्रिंग कॉन्स्पिरेशन किया है, जो कि साइन हुआ आपके प्रेसिडेंट के द्वारा, आपके पुतिन के द्वारा। आपके क्या नाम है आपके व्लादिमीर पुतिन का रिसेंटली। ये स्प्रिंग कॉन्स्पिरेशन जो कैंपिंग है ये आपके किनके द्वारा हो रही है, तो आपके रशिया के द्वारा हो रही है। रशिया होगा आपके इसका आंसर।
अब जो फाउंडेशन लिटरेसी जो है आपका नंबर ऑफ असेसमेंट टेस्ट, ये ऑर्गेनाइज हुआ आपके कौन से प्रोग्राम के द्वारा, ये चीज आपको बताना है। कोशिश कीजिए सभी बच्चे जवाब देने का। चलिए मैं स्लो कर देती हूँ, स्लो कर देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, मैं स्लो कर देती हूँ, ठीक है। मैं माफी चाहूंगी, you are very fast, sorry sorry, मैं अब स्लो चलूंगी, ठीक है। थर्टी टू का बताएं कि क्या होगा आपके आंसर। तो आपके इसका जो आंसर होगा न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम होगा। आपका पहला फाउंडेशन लिटरेसी जो आपका न्यूमरस असेसमेंट टेस्ट हुआ था, ये आपके ऑर्गेनाइज हुआ था आपके नव भारत, आपके नव भारत के द्वारा आपके। अब नव भारत किसके द्वारा, तो न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम था उनके द्वारा। ये टेस्ट जो हुआ था आपके टेन स्टेट्स में हुआ था, यूनियन टेरिटरी में हुआ था आपके, जो किनके किनके ऊपर बेस था आपके, तो यूनियन टेरिटरी आपके देश के ऊपर बेस था, बेसिक रीडिंग पे बेस था, राइटिंग के ऊपर बेस था। तो आपके इसका जो आंसर होगा बी होगा। अब आगे की तरफ चलते हैं, कौन से इंस्टीट्यूशन जो है जो कि डेवलप कर रहा आपके पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस। ये पॉकेट फ्रेंडली डिवाइस है जो कि आपके डिटेक्ट करता आपके दूध जो है आपका दूध में पैकेट जो फ्रेंडली डिवाइस है, ये आपके दूध में कितना मिलावट का पता चले इसके लिए आपके तीस सेकेंड में, ये कौन आपके किए हैं ये चीज आपको बताना है। आपके ये जो है आपके पॉकेट जो आपका पॉकेट फ्रेंडली जो डिवाइस है ये आपके आईआईटी मद्रास ने किया। आईआईटी मद्रास को हम लोग क्या बोलते हैं, आईआईटी मद्रास होगा आपके। ये रिसर्चर्स ने डेवलप किया आपके three dimension three D paper based portable device जो कि आपके डिटेक्ट करती है आपके आपके मिल्क आपके तीस सेकेंड में। ये टेस्ट जो होती है परफॉर्म की जाती है होम में, और ये जो है इससे क्या होता है तो आपके दूध कितना प्योर है इसका आपके पता चल जाता है। नहीं ऑब्वियस है चीज है, मैं आप ही को लोग के चलूंगी, पता चला आप ही लोग स्लो हो गए तो मुझे थोड़े, चलिए ठीक है मैं अब मीडियम कोशिश करूंगी कि आप लोग सभी बच्चे आंसर दे लो तो ही मैं आगे जाऊं। अब दस्ती मार्गो जो है जिसे हम लोग डेजर्ट ऑफ डेथ भी बोलते हैं, ये स्थित आपके कौन से कंट्री में, कौन से देश में, ये चीज बताना है।
तो आपके इसका आंसर अफगानिस्तान होगा। आपके दस्ते मार्को जो है आपका डेजर्ट रीजन है आपके साउदर्न प्रोविंस में, आपके हेलमेंड पे, आपके निमरूज में, आपके अफगानिस्तान में, ये आपके वर्ल्ड का आपके बीसवां लार्जेस्ट डेजर्ट है आपके, जो कि मेनली कहा जाए जहाँ पे आपके लैंड मासेस वगैरह रहते हैं। आपके इसका आंसर अफगानिस्तान होगा। जो लोग भी आपके अफगानिस्तान की तरफ गए थे उनका आपके सही है जवाब, बहुत ही बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं। पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी आपका स्टडी है किस चीज के बारे में, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो आपके इसका जो आंसर होगा रॉक होगा। पेट्रोलॉजी आपकी क्या चीज के बारे में होती है, तो स्टडी करते हैं हम लोग पत्थरों के बारे में। जब हम लोग मिट्टी के बारे में पढ़ना चाहिए तो हम लोग क्या बोलेंगे, तो पेडोलॉजी बोलेंगे, जिसमें हम लोग क्या करते हैं तो पढ़ाई करते हैं आपके मिट्टी के बारे में। और माउंटेन्स के बारे में बोलेंगे तो हम लोग क्या बोलते हैं, तो ओरोलॉजी बोलेंगे, ठीक है। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन को। गंधवार बे आपके स्थित है कौन से गल्फ के पास, ये चीज आपको बताना है। सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है सभी बच्चे लाइक कर दें और अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप्स में जाके जरूर शेयर करें। देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो गल्फ ऑफ ओमान होगा। गंधवार बे स्थित है आपके गल्फ ऑफ ओमान के पास। ये जो है आपकी लाई करती है आपके बॉर्डर के पास, कौन सी बॉर्डर के पास आपकी, तो पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर के पास करती है ये। और इसके अलावा ईरान पाकिस्तान सीमा पे आपके मैक्रोन तट पे अरब सागर का एक इनलेट है, गल्फ ऑफ ओमान होगा। जो लोग भी गल्फ ऑफ ओमान पे गए हैं उनका आपके सही है जवाब, बहुत ही बढ़िया। अब आगे की तरफ चलते हैं और देखते हैं आपके और भी क्वेश्चन। इथमस ऑफ जो आपका कोरिया है ये स्थित है आपके कौन से दो सीज में, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब।
तो sea of Japan and yellow sea होगा। इस्थमस ऑफ कोरिया जो है स्थित है आपके सी ऑफ जापान और येलो सी में आपके। इसकी एरिया की बात की जाए तो ये आपके 160 किलोमीटर तक संकरा है और ये कोरियो खाड़ी और पूर्वी कोरिया खाड़ी के बीच स्थित है। ठीक है, इसका आंसर आपके सी होगा। जो लोग भी आपके सी के तरफ गए थे उनका आपके सही है जवाब। अब अमेज़न कैनॉन जो है ये स्थित है आपके कौन से ओशियन के पास, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो आपके इसका आंसर अटलांटिक ओशियन होगा। जो अमेज़न का कैन्यन है ये स्थित है आपके अटलांटिक ओशियन में और ये अगर कहा जाए आपके तो नियरली आपके 200 माइल की दूरी पे आपके अटलांटिक महासागर में अमेज़न फैन के भीतर एक पनडुब्बी घाटी है। बहुत ही बढ़िया, जो लोग सी के तरफ आपके जा रहे हैं। अब ये बताना आपके अमेज़न की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें जवाब देने का, देखते कितने बच्चों का सही होता है जवाब। तो इसका आंसर आपके क्या होगा, तो मंदिरा रिवर होगा। मंदिरा रिवर जो है आपके सहायक नदी है आपका अमेज़न रिवर का, और अगर कहा जाए तो मेजर वाटर वे है आपके साउथ अफ्रीका का। ये काफी ज्यादा लंबी है और ये फ्लो करती है आपके देशों से, जिनमें से आपके ब्राजील और बोलिविया आता है आपके। चलिए देखिए, बात ये चीज हो जाता है ना, फिर आप लोग का एग्जाम पास आ रहा है और मैं चाहती हूँ आप लोग ऑफिसर बनो, और ऐसा नहीं कि मैं आपके आंसर की तरफ देख ही रही हूँ कि कौन बच्चे क्या सही कर रहे हैं कि क्या कर रहे हैं, मैं सभी के ऊपर ध्यान दे रही हूँ। जो थ्योरी ऑफ एक्सपेंडिंग यूनिवर्स है ये किनके द्वारा दिया गया है, ये चीज आपको बताना है।
तो बहुत ही बढ़िया आपके जो भी बच्चों का सही है जवाब। तो एडविन हम्बल जी होगा आपके, एडविन हम्बल होगा आपके। एक्सपेंडिंग यूनिवर्स आपके थ्योरी जो था ये आपके किनके द्वारा दिया गया था? तो एडविन हम्बल के द्वारा दिया गया था। ये हम्बल जो थे आपके यूनिवर्स जो है आपके एग्जिस्ट करती है आपके आज, और ये आपके स्टिल जो कहा जाए तो विस्तार कर रही है आपके धीरे धीरे। आपके इसका आंसर बी होगा, ठीक है। अब जो पहला मॉलिक्यूल है जो कि फॉर्म करता आपके यूनिवर्स को बिग बैंग के बाद, ये कौन सा होगा, ये चीज आपको बताना है। कोशिश करें सभी बच्चे जवाब देने का, और जिनको जिनको ये लगे कि मैम रिकॉर्डेड चल रही है तो रिकॉर्डेड बिल्कुल भी क्लास नहीं है ये। नाजिया जी ले लेती बट ऑब्वियस चीज है, खाना पीना भी है मुझे, तो इसलिए ठीक है। पहले पांच स्टूडेंट का मैं नाम ले लूंगी जो पहला पांच आंसर देगा, ठीक है। तो सोनाली पांडे जी का सही है जवाब, एमडी अनवर जी, विकास जी, शिवम जी, अजीत जी, नाजिया प्रवीण जी। गुड इवनिंग मधु, मधु झा जी। तो हीलियम हाइड्रेट होगा, हीलियम हाइड्रेट आयन जो होती है ये आपका पहला मॉलिक्यूल है जो कि फॉर्म किया था आपके बिग बैंग इवेंट के बाद। तो ये आयनाइज्ड हाइड्रोजन और हीलियम जो एटम होते हैं रिएक्ट करते हैं आपके एच ई एच प्लस के साथ। जो आपके भारत के संविधान में अपने अंतिम अधिकार को डैश से प्राप्त करता बताना है कि किससे, तभी तो बोल रही हूँ, नहीं तो मैं साढ़े दस तक क्या मैं ग्यारह बजे तक क्लास ले लूंगी, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन रात काफी हो चुकी है और खाना भी है। आप लोग को जैसे कि पता होगा कि कल सोमवार ही है तो खाना भी खाना है आज। जिनको जिनको एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछना है क्लास के दस मिनट तक वेट करें, क्लास के पाँच मिनट या दस मिनट में सबका डाउट ले लूंगी, ठीक है। तो पीपल ऑफ इंडिया होगा आपके जो पांच, जो आपके पांच टॉप कंटेंटर्स जिन्होंने पहले आंसर दिया था उनमें से आपके कौन कौन से हैं? विकास जी हैं, अजीत कुमार जी हैं, रंजू मिश्रा जी हैं, सोना लाल जी हैं, अजीत कुमार जी हैं और ज्योति दुबे जी हैं। पीपल ऑफ इंडिया होगा भारत के लोग होगा, जो संविधान है हमारा, संविधान ने लोगों ने अपना अधिकार प्राप्त किया है और लोगों के नाम आपके प्रस्तावित क्या है आपका, ये प्रस्ताव स्पष्ट करता है कि हम भारत के लोग इनके द्वारा आपके संविधान को अपनाए हैं। पीपल ऑफ इंडिया होगा आपके इसका आंसर। पॉलिटी की लक्ष्मीकांत की किताब में आप सभी बच्चों ने पढ़ा होगा।
अब गवर्नर ऑफ स्टेट जो है आपका फेडरल फायरमैन के ऊपर ये क्या होगा, ये चीज बताना है। आज का ये आपका आखिरी क्वेश्चन है, फिर मिलेंगे हम लोग कल की क्लास में, ठीक है। इसका बताएं कि क्या होगा, राज्य के राज्यपाल को जो है आपका गवर्नर ऑफ स्टेट को फेडरल फायरमैन क्यों बोलते हैं, मतलब किनको बोलते हैं, ये चीज बताना है। सभी बच्चे जवाब दे लास्ट क्वेश्चन में, मैं सभी बच्चों का नाम ले लूंगी, आप लोग भी खुश हो जाइएगा। तो आपकी इसका आंसर जो होगा श्री राजा गोपालचारी। कल भी क्लास होगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि कल क्लास आप लोग की बंद है, कल भी है क्लास। श्री राजा गोपालचारी होगा, ये गवर्नर थे आपके फेडरल फायरमैन के, और फायरमैन की तरह जो है आपके केवल आपात स्थिति में ही बुलाया जाता, आपके राज्यपाल के कार्यकाल को इस्तेमाल किया जाता, आपकी राजनीति के लिए नहीं होना चाहिए। बहुत ही बढ़िया एमडी अनवर जी, अजय कुमारी करुणा जी, अजय जी, बिंदेश्वर राय जी, ज्योति दुबे जी, शिवम कुमार जी, विकास जी, अजीत जी, नाजिया प्रवीण जी, शुभम जी, सोनालाल जी, अजीत जी, सूरज जी, नाजिया प्रवीण जी, अजीत जी, सोनालाल जी, इन सभी बच्चों का सही है जवाब। किन्हीं को कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, फिर मैं आप लोग से आग्रह चाहूंगी कि अब आप लोग की छुट्टी, फिर मिलेंगे हम लोग कल की क्लास में, ठीक है। जिनका अगर कोई डाउट भी हो तो वो कल पूछ लीजिएगा, अगर मैं नहीं जवाब दे पाऊँ। बाकी किसी का कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। और बाकी मिलते हैं आप कल की क्लास में। Good night, sweet dreams, take care, ध्यान रखिए, मैं आप लोग के साथ हूँ। बस आप लोग क्लास को लाइक और शेयर करते रहा कीजिए और क्लास में रेगुलर आया कीजिए। आप लोग का सपोर्ट हमारे लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, खासकर मेरे लिए है। तो आप लोग अपना प्यार और सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखिए। Thank you, bye bye.